दोस्तों, अगर आप किसी कंपनी में कार्यरत हैं मैनेजर के तौर पर या फिर लीडर के तौर पर, तो आपके ऊपर एक जिम्मेदारी होती है कि आप अपने लोगों को प्रशिक्षित करें और अपना काम भी उनको देने की कोशिश करें, जिसको हम अक्सर delegation कहते हैं। लेकिन delegation करना ये जितना जरूरी है उतना आसान नहीं है। इसके लिए कुछ ऐसी बुनियादी चीजें हैं जो जानना बहुत जरूरी है, वरना अगर हम delegation करें भी तो उसमें गलतियाँ रह सकती हैं, खामियाँ हो सकती हैं, जिसकी वजह से delegation का पूरा मामला जो है वो उल्टा पड़ सकता है। तो किस तरह से delegation सही तरीके से हो सकता है और इसके कौन से विभिन्न अंग हैं जिनको पहचानना जानना जरूरी है, ताकि जब आप delegation करें तो उससे आपको सही नतीजा मिले और अपने काम को आप पूरी तरह से निभा पाएँ और दूसरों से भी उसे निरंतर करवा पाएँ। तो delegation के दो मुख्य अंग हैं, दो मुख्य प्रकार हैं जिनके बारे में मैं शुरुआती दौर में आपको बताना चाहूँगा। और फिर इनमें से जो एक कड़ी है जिसको हम कहते हैं स्टीवर्डशिप डेलीगेशन, उसको मैं और गहराई में आपको समझाना चाहूँगा। तो सबसे पहले तो देखते हैं कि delegation के दो प्रकार कौन से हैं, दो तरीके कौन से हैं। और ये दोनों तरीके जो हैं इनका जिक्र जो है एक बहुत ही विख्यात किताब में किया गया है जिसको कहते हैं the seven habits of highly effective people. और इस किताब के लेखक हैं डॉक्टर स्टीफन कवी, जिनको एक बहुत ही उम्दा मैनेजमेंट गुरु माना जाता है। तो डॉक्टर कवी ने अपनी इस किताब में इन दो delegation के बारे में जिक्र किया है, जिसमें पहली जो delegation की बात कही है वो है Gofer delegation और दूसरा जो तरीका है उसको कहते हैं स्टीवर्डशिप डेलीगेशन। अब Gofer delegation का मतलब क्या है? जैसे अंग्रेजी में कहते हैं go for this, go for that, इसका मतलब है कि आप जब कोई काम डेलीगेट करते हैं तो आप सामने वाले को सिर्फ ये नहीं कहते कि क्या करना है, लेकिन आप सामने वाले को ये भी बताते हैं कि कैसे करना है। यानी काम के साथ-साथ काम को अंजाम देने का तरीका भी आप खुद तय करते हैं। और इसीलिए Gofer delegation केवल उन मामलों में इस्तेमाल होता है जहाँ पर या तो सामने वाले की समझ कम है या फिर सामने वाला काम पर काफी नया है जिसकी वजह से उसका अनुभव कम है, और इसलिए ये बहुत जरूरी हो जाता है कि आप सामने वाले को समझाएँ कि कौन सा काम किस तरीके से करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, वगैरह वगैरह। यानी पूरी विस्तारपूर्वक जानकारी आप सामने वाले को प्रदान करते हैं ताकि वो उस काम को ठीक तरीके से निभा सके। लेकिन ये हर बार करना मुनासिब नहीं होता, इसीलिए दूसरा जो तरीका है उस पर ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है, जिसको हम कहते हैं स्टीवर्डशिप डेलीगेशन। अब स्टीवर्डशिप डेलीगेशन का मतलब क्या है? स्टीवर्डशिप डेलीगेशन में हम सिर्फ सामने वाले को यह बताते हैं कि क्या करना है, लेकिन कैसे करना है ये तय करता है वो व्यक्ति खुद, जिसका मतलब हम जो है तरीका तय नहीं करते, तरीका वो तय करता है जो इस काम को पूरा करेगा या करेगी।
तो हमारी ज़िम्मेदारी होती है काम बताना, लेकिन उसको पूरा कैसे किया जाए, इसकी जो सोच है वो पूरी सोच होती है उस व्यक्ति की जिसको ये काम सौंपा गया है। लेकिन Gofer delegation में आप काम सौंपने के साथ साथ काम पूरा करने का तरीका भी बताते हैं विस्तार पूर्वक। तो जैसे एक छोटे बच्चे को हर चीज बताई जाती है कि क्या करना है, कैसे करना है, वो Gofer delegation में होता है। लेकिन असल delegation जिसको हम कहते हैं स्टेवॉर्डशिप डिलिगेशन, यहाँ पर हम सिर्फ ये बताते हैं सामने वाले को कि आपने क्या करना है, कैसे करना है, ये आप खुद तय कीजिए। तो स्टेवॉर्डशिप डेलीगेशन जो है ये बहुत ही सही तरीका है delegation का, और बहुत जरूरी है कि एक लीडर होने के नाते आप पर जो जिम्मेदारी है उसको निभाने के लिए आप स्टेवॉर्डशिप डेलीगेशन को सीखें और इसको हर बार अमल में भी लाएँ। लेकिन स्टेवॉर्डशिप डेलीगेशन करने के लिए पाँच ऐसी जरूरी चीजें हैं जिनको गांठ बांधना बहुत जरूरी है ताकि आप इनका हर वक्त प्रयोग कर सकें। तो कौन सी पाँच चीजें हैं जो मायने रखती हैं स्टेवॉर्डशिप डेलीगेशन के ताल्लुक में? ये रही वो पाँच चीजें। सबसे पहली चीज जिसके बारे में आपको चर्चा करनी चाहिए आपके टीम के व्यक्ति के साथ, यानी आपके टीम मेंबर के साथ, वो है कि क्या नतीजे आप चाहते हैं इस काम से, कैसे पूरा होगा ये काम और कैसे पता चलेगा कि इस काम में आपको कामयाबी हाथ लगी है। तो ये बहुत जरूरी है कि आप दोनों में ये तय हो कि इस काम का मूल्यांकन किस तरह से होगा, यानी इस काम का नतीजा जो निकलेगा हम कैसे तय करेंगे कि नतीजा सही निकला या नहीं निकला। अब कई बार होता ऐसे है कि हम जब काम दूसरों को सौंपते हैं वो काम अपनी तरह से तो कर लेते हैं, लेकिन जब उनको लगता है कि काम पूरा हो चुका है, असल में काम अभी अधूरा होता है। तो ऐसा कतई ना होने पाए, ऐसी कोई भी दुविधा न आपके मन में हो न उनके मन में हो। इसीलिए बहुत जरूरी है कि आप स्टेवॉर्डशिप डेलीगेशन की शुरुआत में ही ये तय कर लें कि काम पूरा होने का नतीजा क्या होगा, कैसे तय होगा कि काम पूरा हो चुका है और सही मायनों में पूरा हो चुका है। एक बार यह तय हो जाए तो दूसरी जो अहम कड़ी है उसको हम कहते हैं गाइडलाइंस। देखिए, गाइडलाइंस का मतलब है वो सारे नियम जिनके अंतर्गत इस काम को पूरा करना है। अब ये क्यों जरूरी है? क्योंकि याद रखिएगा, स्टेवॉर्डशिप डेलीगेशन में आप सामने वाले को पूरी छूट दे रहे हैं, पूरी आजादी दे रहे हैं कि वो काम अपने मुताबिक करे, अपने हिसाब से करे। और अक्सर ऐसा होता है कि जब पूरी आजादी, पूरी छूट दी जाती है तो कई बार हो सकता है कि लोग उसका उल्लंघन कर जाएँ और गलतियाँ करें और अपने दायरे से बाहर जाकर काम करें। तो ये बहुत जरूरी है आपके लिए कि आप ऐसा न होने दें, जिसके लिए नियम तय करना बेहद आवश्यक है और इन्हीं नियमों को कहा गया है गाइडलाइंस। आपको ये बताना जरूरी है कि किस दायरे के अंदर रहते हुए आप काम करेंगे, कौन सी चीज है जो आप कर सकते हैं, कौन सी चीज है जो करने से आप परहेज करेंगे।
तरीका आपका हो, लेकिन वो तरीका जो है नियमों के अंदर का हो, नियमों के बाहर जाकर कतई नहीं। तो नियम बताना, उस पर बातचीत करना, उसको समझाना, ये बेहद जरूरी होगा। तीसरी जो अहम चीज है जिसको हम कहते हैं रिसोर्सेस, जिसका मतलब है साधन। अब कोई भी काम पूरा करने के लिए ये आवश्यक है कि आप सामने वाले व्यक्ति को वो सारे साधन प्रदान करें जिसके इस्तेमाल से वो व्यक्ति इन कामों को बखूबी निभा सके। जैसे उदाहरण के तौर पर अगर मैं आपसे कहूं तो किसी काम को पूरा करने के लिए किन चीजों की आवश्यकता होती है? पैसों की आवश्यकता होती है, लोगों की आवश्यकता होती है, जानकारी की आवश्यकता होती है, और भी अन्य साधन हैं जिनकी आवश्यकता होती है। इन्हीं साधनों को कहते हैं रिसोर्सेस। तो जब कभी किसी को कोई काम दिया जाए, आप अपने आप से पूछिए और सामने वाले से भी पूछिए कि इस काम को निभाने के लिए आपको किन साधनों की आवश्यकता होगी, क्या इस वक्त हमारे पास वो साधन है, और अगर नहीं है तो किस प्रकार उन्हें मुहैया करवाया जा सकता है। बिना साधन के काम नहीं हो सकता, तो इस पर गहराई में बातचीत करना बहुत ज्यादा आवश्यक है। चौथी चीज जिसको हम कहते हैं अकाउंटेबिलिटी, यानी काम को पूरा करने की जो जिम्मेदारी है वो पूरी तरह से सामने वाले की होगी, और इस बात को दर्शाना, बार-बार याद दिलाना बहुत जरूरी है, क्योंकि अक्सर लोग सोचते हैं कि मुझ पर कोई काम दिया गया है तो मैं अपनी तरफ से कोशिश करूँगा, अगर हुआ तो ठीक, ना हो तो भी ठीक। लेकिन यहाँ पर ऐसी कोई गुंजाइश नहीं होगी, क्योंकि काम की पूरी जिम्मेदारी जो है वो सामने वाले पर होगी। और हाँ, ये बात भी सच है कि अगर वो अपने काम को बखूबी नहीं निभा पाया तो आखिरी जिम्मेदारी जो है वो आप पर होती है, क्योंकि आप बॉस हैं, आप मैनेजर हैं, आप लीडर हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि सामने वाला जिम्मेदारी उठाने से परहेज करे, उसकी भी बहुत ज्यादा जिम्मेदारी होती है और इसी जिम्मेदारी को समझाना आपके लिए बहुत ज्यादा आवश्यक होगा। ये सामने वाले को बताना कि इस काम को अगर आप ठीक से निभाएँ तो इससे क्या फायदा हो सकता है हमें, तो इसलिए आपको ये काम ठीक से पूरा करना होगा, आपको पूरी जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी। और इसी के ताल्लुक में आखिरी जो मुद्दा है उसे हम कहते हैं कॉन्सिक्वेंसेस, यानी अगर ये काम ठीक तरह से हुआ या नहीं हुआ तो उसका परिणाम क्या होगा। ये जो परिणाम है इसे हम कहते हैं कॉन्सिक्वेंसेस। देखिए, अगर काम पूरी तरह से ठीक हो तो उसके भी कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, उसके भी परिणाम होंगे। इसका मतलब हो सकता है आपको प्रमोशन मिल जाए, हो सकता है कि आपको आपके तनख्वाह में बढ़ोतरी हो, या फिर आप किसी और कार्यक्रम के लिए सही माने जाएँ, तो इससे आपको भी फायदे पहुँचेंगे जिसको आपने ये चीज डेलीगेट की है। लेकिन अगर काम ठीक से ना हो तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं आपका जो मूल्यांकन है वो सही नहीं होगा, और इसका दुष्परिणाम ये हो सकता है कि हो सकता है कि आपको जो प्रमोशन मिलने वाला था वो ना मिले, या फिर आपको प्रमोशन देर से मिले, या फिर अन्य कोई उसके असर आप पर दिखाई दे सकते हैं। तो काम करना या ना करना, इन दोनों ही चीजों के जो परिणाम होते हैं, इनको स्पष्ट तौर पे व्यक्त करना हमारी नैतिक जिम्मेदारी बनती है। तो जब कभी हम किसी को भी डेलीगेट करें यानी स्टेवॉर्डशिप डेलीगेशन का इस्तेमाल करें, तो ये पाँच चीजें हैं जिन पर बहुत ज्यादा ध्यान देना अत्यावश्यक है। कौन सी वो पाँच चीजें हैं? लीजिए एक बार फिर सुनिए। सबसे पहली चीज आपको ये बताना पड़ेगा कि काम का जो नतीजा है वो क्या होना चाहिए, कैसे उसका मूल्यांकन हम करेंगे, क्या हम पाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी अहम चीज कि इन कामों को करने के लिए किन नियमों के दायरे में रहते हुए आप ये काम करेंगे। तीसरी चीज कि इस काम को पूरा करने के लिए आपको किन साधनों की आवश्यकता होगी और कौन से साधन आपको मुहैया करवाए जा सकते हैं। चौथी महत्वपूर्ण चीज वो है अकाउंटेबिलिटी यानी जिम्मेदारी। तो सामने वाले को काम की जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी ताकि नतीजा हमारे पक्ष में रहे। और पांचवी और आखिरी चीज, काम करने या पूरा न करने का क्या परिणाम हो सकता है, यानी सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही पहलू आपको समझाने पड़ेंगे। जब ये पाँच चीजें आप सही तरीके से कर लें, इसका मतलब यह है कि आप जो है स्टीवर्डशिप डेलीगेशन सही तरह से कर पाए। तो दोस्तों बहुत जरूरी है कि आप किसी भी पद को संभाल रहे हो, जब कभी आप डेलीगेशन करें तो इन पाँचों चीजों को याद रखें। देखिए, कभी-कभार आप गोफर डेलीगेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कई बार आपको स्टीवर्डशिप डेलीगेशन का इस्तेमाल करना पड़ेगा ताकि आप सामने वाले को खुली छूट दे सकें, ताकि वो अपने तरीके से इस काम को पूरा कर सकें, उसे अंजाम दे सकें। डेलीगेशन ना करना ये विकल्प हमारे पास नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे आपके ऊपर काम की जिम्मेदारी बढ़ती जाएगी, ये बहुत जरूरी होगा कि आप दूसरों को भी मौका दें कि वो आपके, आपके, आपके इस काम को सीखें और वो अपने करियर में आगे बढ़ पाएं। तो जो सही तरीके से डेलीगेट करेगा वही आने वाले वक्त में अपने और अपने टीम के काम को सही तरीके से अंजाम दे पाएगा। आशा करता हूँ कि इन बातों से आपको कुछ ना कुछ फायदा पहुँचा होगा, तो इनका इस्तेमाल कीजिए और फिर मुझे बताइए कि इसका परिणाम आपकी व्यक्तिगत या फिर आपकी काम की जो जिंदगी है उस पर किस हद तक हुआ। आशा करता हूँ कि इससे ढेर सारा लाभ आपको मिले और दोबारा जल्द मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।